नशे के सौधागरूं के विरुद्ध पिथोडागर पुलिस की कारवाई लगातार जारी है ऐसे ही एक मामले में एसोजी और कोतवाली पिथोडागर टीम ने करीब दो किलो चरस के साथ एक महिला को गिरफतार किया है पीठ पर टांक कर तेजी से घाट की तरफ दोडने लगी पुलिस ने महिला को रोक कर भागने का कारण पूछा और उसका नाम पता मालूम किया महिला ने अपना नाम बेलमती देवी उम्र 36 साल पतनी सोहन सिंग निवासी ग्राम बालिंग थाना धारचुला जिला पिथोड़ागर बताया महिला के बैग की तलाशी ली गई तो उसमें से चरस बरामद हुई बरामद चरस का वजन एक किलो आट सो ग्राम निकला पूस्तास में महिला ने बताया की वो कालिका धारचुला से चरस लाई है और उसे बेचने बरेली जा रही थी आरोपी महिला को गिरफतार कर उसके खिलाब संबंदित धाराओं में मुकदमा दर्जकर आगे की कारवाई की जा रही है उत्राखन की ब्रेकिंग न्यूज के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें धन्यवाद